स्पाइनल मस्कुलर एट्रॉपी से पीड़ित हृदयांश अब आम लोगों की ही तरह जिंदगी जी सकेगा। दुनिया का सबसे महंगा इंजेक्शन जोलगेनेस्मा हृदयांश को लग चुका है। आपको बता दें कि हृदयांश की मदद के लिए आमजन के साथ साथ पुलिस विभाग भी आगे आया था और शायद उसी का परिणाम हुआ कि मासूम हृदयांश के लिए जीवन रक्षक इंजेक्शन उपलब्ध हुआ और उसे लग चुका है। हृदयांश के परिजनों ने बताया कि इंजेक्शन बनाने वाली अमेरिकी कंपनी ने भी हृदयांश के इलाज में काफी मदद की है। उन्होंने इंजेक्शन की सत्रह पॉइंट पाँच करोड़ रुपए की राशि को चार किश्तों में जमा करने की छूट दी। अब तक क्राउड फंडिंग के जमा हुए नौ करोड़ रुपए से इंजेक्शन की पहली किश्त जमा करा दी है। बाकी राशि को तीन किश्तों में एक साल में जमा कराया जाएगा। हृदयांश के इस इंजेक्शन और इसकी बीमारी के बारे में उसका इलाज कर रहे डॉक्टर प्रियांशु जनता दरबार ने खास बातचीत की है। आइए आपको सुनाते हैं।
अंशु माथुर हमारे साथ इस समय मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, साढ़े सत्रह करोड़ का इंजेक्शन जिसका इंतज़ार बहुत लंबे समय से हो रहा था वो आ चुका है, उस बच्चे को लग रहा है जैसा कि आपने बताया। इस बीमारी के बारे में थोड़ा सा आपसे जानना चाहिए।
सर, ये बीमारी स्पाइनल मस्कुलर एट्रोफी है, जिसके अंदर जो हमारी नर्व सेल्स होती है उस नर्व सेल्स के अंदर परेशानी की वजह से धीरे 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 उसके नर्व सेल्स में कमजोरी होने लगती है और कमजोरी होने की वजह से उसकी मांसपेशियां कमज़ोर हो जाती हैं और कभी कभी ये सांस की जो मसल्स है उनको इन्वॉल्व कर लेती है, तो जिससे बच्चे वेंटिलेटर डिपेंडेंट हो जाते हैं।
इस प्रकार के कितने परसेंट बच्चे होते होंगे अगर हम एक रफली एक फिगर एक जान?
सर, इस बीमारी का जो प्रिवलेंस है वो हर दस हज़ार में एक बच्चे को स्पाइनल मस्कुलर एट्रोफी होती है, लेकिन सब में ये सीरियस नहीं होती। स्पाइनल मस्कुलर एट्रोफी कई तरह की होती है, जिसको हम type one, type two, type three कहते हैं। जब हम इस ऐसे में टाइप थ्री की बात करते हैं तो उसमें लक्षण काफ़ी कम होते हैं और वो बच्चे यूजुअली शुरुआती लाइफ में इतने उनको तकलीफ नहीं होती है ना।
अभी जो हृदयांश जिसको अब ये इंजेक्शन लगा है, काफ़ी आप लोगों के भी अथक प्रयास रहे हैं, सरकार के भी रहे हैं, तो अब आ, क्या कुछ चांसेस हैं, कब तक ये अपनी एक नॉर्मल लाइफ में आ जाएगा?
सर, सबसे इम्पॉर्टेंट तो यह है कि एक तो जो देखा गया है कि जीन थेरेपी लगने के बाद सबसे पहले बच्चों की जो ज़िंदगी है वो खतरे से बाहर आ जाती है, जो उनको मृत्यु का खतरा रहता है, रेस्पिरेटरी फेलियर का, उससे ये बाहर निकल आते हैं। तो दुनिया में अब तक पैंतीस सौ बच्चों को ये दवा लगी है और उसके उपरांत आपको ये जान के खुशी होगी कि उसमें चौंतीस सौ इक्यानवे बच्चे बच गए। तो आप सोच सकते हैं कि इस दवा की एफिकेसी कितनी अच्छी है और जिस दवा जिस बीमारी में बिना ट्रीटमेंट के ऑलमोस्ट लगभग हंड्रेड परसेंट मोर्टेलिटी थी, उसमें हम निन्यानवे पॉइंट पाँच प्रतिशत तक सर्वाइवल कराने लग गए और ये एक नए ईरा की शुरुआत है। अगर आप बात करें तो पिछले कुछ समय में जीन बेस्ड थेरेपीज़ बहुत तेज़ी से बढ़ रही हैं। दुनिया में लगभग साढ़े चार सौ तरह की जीन बेस्ड थेरेपीज़ बन रही है। तो जो ये जीन थेरेपी आई है मार्केट में, ये आगे बहुत सारी बीमारियों के लिए, जेनेटिक बीमारियों के लिए रास्ता खोलने वाली है।
आप लगातार पिछले कई सालों से अब रेयर डिजीज़ के अंदर ही आप काम करते हुए हैं, ये भी एक प्रकार की रेयर डिजीज़ है, तो क्या आप शासन प्रशासन से आप बोलना चाहोगे ताकि इस प्रकार की जो रेयर डिजीज़ हो उसका इलाज के लिए इतना लंबा इंतज़ार ना करना पड़े, कोई ऐसा एक तरीका?
सर, इसमें एक बहुत महत्वपूर्ण बात यह है कि हमारा प्रशासन, हमारे जो प्रिंसिपल साहब हैं, हमारे अधीक्षक साहब हैं, हमारे एच ओ डी हैं, वो हमेशा से सपोर्टिव है। इवन हमारी गवर्नमेंट बहुत ही सपोर्टिव है कि जो मैं दिल से उनके लिए अपनी ग्रेटिट्यूड है कि उन वो लोगों का बहुत ही सपोर्ट रहा। यहाँ पर एक बात ज़रूरी है कि मेरा फोकस अभी भी ये है कि बचाव, इन बीमारियों में बचाव सबसे महत्वपूर्ण है। अगर किसी भी परिवार में इस तरह की बीमारियां चल रही है तो मैं उस परिवारजनों को यही यही अपनी तरफ से आग्रह करना चाहूँगा कि वो अपने अगली प्रेगनेंसी से पहले ही डॉक्टर को मिले, बताए कि परिवार में जेनेटिक बीमारी है। अगर इनकी रोकथाम कर पाए तो हम बहुत सारी परेशानियों को रोक सकते हैं परिवार के लिए और हमारे राष्ट्र के लिए।
अभी जो ट्रीटमेंट इसका चल रहा है तो कितने परसेंट तक अभी इसको इंजेक्शन दिया जा चुका है?
सर, लगभग अभी जो साठ मिनट का इन्फ्यूज़न होता है उसमें लगभग चालीस से पैंतालीस मिनट ऑलरेडी हो चुके हैं। अब दस से पंद्रह मिनट का और प्रोसेस बाकी है और उसके बाद हम बच्चे को ऑब्जर्वेशन में यहीं रखेंगे सर। जी सर।
ये थे हमारे साथ डॉक्टर प्रियांशु, जो बच्चा है हृदयांश, उसके परिजन भी हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आपके बच्चे को जो दुर्लभ ये बीमारी हुई उसका अब इलाज उसका बच्चे का हो रहा है, कैसा लग रहा है आपको?
हमें बहुत खुशी है कि हाँ, इतनी बड़ी मुहिम में हमें सफलता मिली। चिकित्सा विभाग के डॉक्टर प्रियांशु माथुर जी के एडवाइस पर हमने इस मुहिम को चालू किया और ये बहुत ही असंभव था कि हम इतना पैसा इकट्ठा कर सकें। ये साढ़े सत्रह करोड़ रुपए की जो वैक्सीन है, इसमें हमने जनता जनार्दन से, सारे सर्व समाजों से और चिकित्सा पुलिस विभाग से हमने बहुत ही निवेदन किया। तो इसमें पुलिस विभाग के जो अधिकारी हैं राहुल प्रकाश जी, डी जी पी साहब ने एक अपील जारी की और सभी ने बड़े हृदय से पुलिस विभाग ने हमें पूरा सहयोग दिया और जनता जनार्दन ने सहयोग दिया और इस बच्चे के जीवन के लिए इस तरह से जो सहयोग किया है उसका हम तहे दिल से गहराई से बहुत हार्दिक अभिनंदन करते हैं और उनके लिए हम दुआ देते हैं कि भगवान उनके जीवन में भी खुशियां दे। और नरेश शर्मा सर।
ये नरेश जी थे, ये बच्चे के नाना हैं। आपने सुना डॉक्टर प्रियांशु से भी हमारी बात हुई है और उसके बाद में आपको हम जानकारी के लिए बता दें कि जिस प्रकार से डॉक्टर प्रियांशु ने कहा है कि ये जो जो दुर्लभ जो बीमारी है दस हज़ार में से एक जने को ये होती है, लेकिन अब खुशी की बात यह है कि बच्चे हृदयांश को वो इंजेक्शन लग चुका है और अब से कुछ ही देर में वो इंजेक्शन लगने की जो प्रक्रिया है वो पूरी हो जाएगी। चौबीस घंटे उसे ऑब्जर्वेशन में रखा जाएगा और उसके बाद में उसे वापस घर भेज दिया जाएगा और बहुत ज़्यादा कोई प्रिकॉशन की ज़रूरत इसमें नहीं है। बस नॉर्मल जो भी डायरेक्शन जो परिवार जनों को बताया जाएगा डॉक्टर साहब के द्वारा, वही बस प्रिकॉशन अपनाने होंगे और उसके बाद से हृदयांश फिर से अपनी एक नॉर्मल लाइफ में आ जाएगा। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, जनता दरबार।